क्या आप बहुत ज़दी ठक जाते हो, या फिर आपकी बोड़ी में पेंट रहता है, कभी कमर में, कभी कंदे में, कभी कुटने में यह स्किन बहुत ही ज्यादा ड्राइ हो गई है रूखी सुकी बेजान हो गई है बाल रहे रहते हैं फ्रिजी रहते हैं नाखून बहुत ही ज्यादा वीक है और तूटते रहते हैं या फिर आप अगर थोड़ा सा चलते फिरते हो या सीडिया चलते हो तो आपको बहुत ज्या बहुत ही आसानी से दूर किया जा सकता है आपको इसके लिए मार्किट से सप्प्लिमेंट्स लेने की जबरुत नहीं बल्कि कुछ चीजें हैं जिने डाइट में आप शामिल करेंगे तो आप केल्शिम की कमी को दूर कर सकते हो तो क्या है वो चीजें यह तो आपको जिसे रोजाना दूद के साथ कंज्यूम करोंगे तो बढ़ती उम्र के साथ भी आपके कैल्शिम की कमी नहीं होगी आपकी हड़ियां मास पेशियां दूरुस्त रहेंगी और साथ ही साथ आपकी स्किन और आपके बालों की एजिंग भी डिले होगी तो चलिए जल्दी से स करती है वो है मखाना यानि की फॉक्स नर्स केल्शिम का खजाना है यह साथ ही साथ इसमें कॉपर मगनीशियम आयन भी होता है और गुड़ प्रोटीन होता है जो कि आपकी मसल्स को पावर देता है मखाना आपके ऑक्सिडेटिव स्ट्रेस को रिज्यूस करता है जैसे एज बढ़ने के साथ साथ जो आपके शरीर में अउक्सिडेटिव स्ट्रेस बढ़ता है उसको यह कम करता है जिससे बढ़ती एज के साथ भी आप जुस्त दुरुस्त रहते हैं फॉर्गेटफुलनेस की प्रॉब्लम हो जाती है लोगों को एज बढ़ने के साथ साथ वह आपके शरीर में कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए बात करते हैं दूसरी चीज की जो की कैल्शियम की कमी को बहुत अच्छे से पूरा करती है वो है रागी जी हां रागी का आटा घर पे लाईए और रागी की कुकेस बना के खा सकते हो आप रागी के पैनकेक्स बना के और साथ ही साथ रागी की इडली भी बना सकते हो तो रागी को अपनी डाइट में इंक्लूड कर लीजे किसी भी ग्रॉसरी स्टोर पर आपको रागी का आता मल जाएगा और इसकी डिफरेंट डिफरेंट रेसिपी बना करके डेली बेसिस पर एक रेसिपी इंक्लूड कीजे आप देखेगा कि कैल्शियम का भंडार होती है, रागी प्रोटीन का भंडार होती है, और आपकी हंटियां आपकी मास पेशियों के लिए बहुत बहुत अच्छी होती है, रागी इसको भी कंज्यूम कीचिए, तीसरी चीज जो आपको जरूर जरूर अपनी डायेट में इंक अभी को पूरा करने में, अख्रोट, कैल्शियम, मैगनीज, मैगनीशियम, कॉपर, सिलेनियम और आइरन का खजाना होते हैं, बहुत सारे खाने जियानी की मिनरल्स भी होते हैं, जिससे की आपके शरीर में इन तथों की कमी पूरी होती है, और आपकी हडियों को बिलता है अगर शक्ति और स्ट्रेंथ तो बच्चों को भी और बड़ों को भी अख्रोट ज़रूर खाने चाहें लेकिन भिगो करके खाने चाहें, भिगो करके अगर आप अख्रोट खाते हैं तो इनकी गुनवर्ता दो से तीन गुना बढ़ जाती है, तो इन्हें कंज्यूम कीजे इनका फायदा उठाईए अब बात करती हूं वो पाउडर की जो आप घर पर बनाएंगे बच्चे बुड़े सभी इसे खा सकते हैं हड्डियों को मजबूती देगा दिमाग को मजबूती देगा आपके नेल्स ब्रिटल नहीं रहेंगे अगर यह पाउडर खाएंगे स्किन में रुखा सुखा रहता या बाल फ्रिजी रहते हैं तो उस प्रॉब्म को दूर करेगा और साथ ही साथ यह पाउडर आपके शरीर को बल देगा बल वर्धक शक्ती वर्धक भी है यह पाउडर कोई भी से कंजूम कर सकता है छोटे बच्चे हैं तो आदा चमश दिन मे लेंगे और बड़े लोग इसे एक चमश की मात्रा में दूद के साथ लेंगे कैसे बनाना है इंग्रीडियेंट्स क्या है चल्दी से देख लीजे इसके लिए आपको चाहिए एक कटोरी मखाने 20-25 बादाम 20-25 अखरोट एक इंच का टुकड़ा दालचीनी का लेना है आप को लेने है थोड़े से फ्लैक सीट्स 20-25 ग्राम की मात्रा में और साथ ही साथ चाहिए 2-3 इलाइची और चाहिए मिश्री 25-30 ग्राम इन सभी चीजों को आपने पीस लेना है महीन पाउडर बना लेना है यह पाउडर आप एर टाइट कंटेनर में भर करके रखेंगे और र दूद लेते हैं तो रात को ही पाउडर डूद के साथ कंगी करेंगे दिन में एक ही समय करना है चाहे सुबह या फिर रात में इसके साथ साथ हडीयों की मजभूती के लिए आपको एक बहुत ही उम्दा बहुत ही नायाब मुद्रा बता रही हैं और वह है प्रिथवी करके रखेंगे 15-20 मिनट के लिए डेली तो इससे आपकी शरीर में कैल्शिम की जो कमी है वो पूरी होती है स्किन, बाल और आपकी हड़ियां इन तीनों को नया जीवन देती है ये मुद्रा और साथ ही साथ आपकी बॉड़ी में बल भी देती है कैसे बनाएंगे आपको रिंग फिंगर की टिप को अपने धंकी टिप के साथ इस तरह से मिलाना है हलका सा प्रेशर देना है और आप इसे अपने लैब पर रख सकते हो ऐसा नहीं है कि बैठे बैठे ही मुद्रा करनी है आप खड़े हैं या चल रहे हैं तो भी ये मुद्रा चल सकते हैं और आप लेटे लेटे भी ये मुद्रा बना सकते हैं तो यह बहुत ही उंदा बहुत ही नायाब तरीका है कैल्शन की कमी को पूरा करने का जो डाइट टिप्स मैंने आपको दिए उनको फॉलो कीजिए इस पाउडर का सेवन कीजिए और ये मुद्रा भी रखान रखेगा खुश्च रहीएगा बबाई